Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, आज का ये सेशन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस सेशन में हम यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, UNO के बारे में आप सभी ने सुना होगा। आज के इस वीडियो में हम इसके सभी ऑर्गन को जानेंगे और इसकी जितनी भी डिटेल और जितनी भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी को एक एक करके डिस्कस करेंगे। पहले हम थ्योरी सेक्शन को पढ़ेंगे और उसके बाद इस टॉपिक के हम एमसीक्यूज को भी डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहां पर बात कर रहे हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की। आप सभी ने कभी ना कभी UNO का नाम सुना होगा और आप सभी जानते हैं कि यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। अब यह ऑर्गेनाइजेशन क्यों बना, क्या कारण रहे, इसका क्या काम है, इसकी शुरुआत कहां से हुई, तो इसके बारे में हम बारी-बारी से यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, अगर यूनाइटेड नेशन के गठन को हमें जानना है तो हमें चलना पड़ेगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर पर। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में आप सभी जानते हैं कि 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था और यह कब तक चला था? 1945 तक। 1945 में अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी, जो कि जापान के दो शहर हैं, उन पर दो परमाणु हमले किए और इस परमाणु हमले के साथ ही कुछ समय के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, क्योंकि विश्व के सारे देश कहीं ना कहीं डर जाते हैं इस न्यूक्लियर वॉर से और उनको लगता है, उनको समझ में आता है कि यार हमने ऐसे बम विकसित कर लिए हैं कि पूरा वर्ल्ड एक बारूद के मुहाने पर बैठा हुआ है और किसी भी देश की एक छोटी सी गलती उस बारूद में चिंगारी का काम करेगी जिससे पूरी मानवता खत्म हो सकती है। जब उनको अपनी ये गलती समझ में आई, जब उन्हें रियलाइज हुआ, तब उनको समझ में आया कि वर्ल्ड में कोई एक ऐसी संस्था होनी चाहिए जिसकी बात मानने के लिए सभी देश बाध्य हो और जो अंतर्राष्ट्रीय शांति की स्थापना कर सके और विश्व के सभी देशों में जो विवाद है उनको निपटाने का काम कर सके। ऐसी कंडीशन में 1945 में अस्तित्व में आता है UNO, जिसे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद अमेरिका का एक शहर है जिसका नाम है सैन फ्रांसिस्को। यहां पर वर्ल्ड के टॉप 50 देश इकट्ठा होते हैं और 26 जून 1945 को UN Charter पर अपने साइन करते हैं ताकि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की जा सके। वैसे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना में टोटल 51 देश शामिल होते हैं। पोलैंड किसी कारणवश यहां पर नहीं आ पाता, लेकिन उसके सिग्नेचर के लिए एक अलग से कॉलम छोड़ दिया जाता है। तो पोलैंड को मिलाकर 51 देशों ने यूनाइटेड नेशन Charter पर साइन किए और उसके बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन 24 अक्टूबर 1945 को अस्तित्व में आया। इसीलिए आप जानते हैं कि UNO डे वर्ल्ड में 24 अक्टूबर को मनाया जाता है।
अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ठीक है सर, वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई, लेकिन क्या उसके पहले कोई भी ऐसी संस्था नहीं थी जो कि वैश्विक शांति की बात कर सके? तो बिल्कुल थी। अगर हम इसके पीछे का इतिहास देखें दोस्तों, तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के पहले विश्व में एक वैश्विक संस्था का गठन किया गया था जिसका नाम था league of nation. इसे यूनाइटेड नेशन की पूर्ववर्ती संस्था के रूप में देखा जाता है और इसका जो गठन हुआ था वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद 1990 में किया गया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद 1919 में वर्साई की संधि के साथ ही इस एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी जिसे league of nation के नाम से जाना जाता था। इसका भी उद्देश्य वैश्विक शांति था। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संघर्षों को रोकना इसका एक मुख्य उद्देश्य माना जाता है। अगर इसके मुख्यालय की बात करते हैं तो 1919 में इसका गठन किया गया था। इसका पहला मुख्यालय या शुरुआती मुख्यालय लंदन में था, यूनाइटेड किंगडम में था, और बाद में इसे जेनेवा शिफ्ट कर दिया गया। लेकिन इस संस्था के रहते हुए भी, इस संस्था का काम रहते हुए भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर हमें वर्ल्ड में देखने को मिलता है। जब 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो जाता है तब 1945 तक जो विश्व के देश हैं उनको समझ में आ जाता है कि league of nation का वर्क इफेक्टिव नहीं है और ये वर्ल्ड में होने वाले विवादों को या संघर्षों को रोकने में नाकाम है। इसीलिए यूनाइटेड नेशन के गठन के बाद 1946 में 20 अप्रैल 1946 में इसे पूर्ण रूप से डिमोलिश कर दिया जाता है। league of nation को खत्म कर दिया जाता है और उसी की जगह पर उसका स्थान ले लेती है उससे एक वर्ष पहले गठित हुई संस्था जिसका नाम है यूनाइटेड नेशन या United Nation Organisation. I hope समझ में आएगा। अब देखिए, अगर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के उद्देश्यों की बात करें फ्रेंड्स, तो इसका मुख्य उद्देश्य है विश्व के सभी देशों के मध्य में शांति स्थापित करना और उनके मध्य होने वाले संघर्षों को रोकना। डिटेल में देखते हैं तो काफी सारे इसके उद्देश्य देखने के मिलते हैं, जैसे युद्ध रोकना, वर्ल्ड में मानवाधिकार की रक्षा, ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना, सतत विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करवाना विश्व के हर देश से, यह इसका मुख्य उद्देश्य देखने को मिलता है। इसके अलावा विश्व के सभी देशों के मध्य में शांति और आपसी समझ विकसित करना भी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का उद्देश्य है। विश्व के जो देश यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य दोस्तों, उन्हें ही ऑफिशियली देश के रूप में मान्यता दी जाती है। इस आधार पर वर्तमान में इस संस्था में 193 सदस्य हमें देखने को मिलते हैं।
तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहां से क्वेश्चन आ सकता है। कभी भी अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में टोटल सदस्यों की संख्या कितनी है, तो वो है 193। क्लियर, इजी है। अगर सबसे लास्ट सदस्य देश की बात करें तो वो पूछा जा सकता है, तो इसका सबसे आखिरी सदस्य देश मतलब 193वां जो सदस्य था वो दक्षिणी सूडान था, जो कि एक अफ्रीकी देश है। दक्षिणी सूडान को 11 जुलाई 2011 को सदस्य बनाया गया था किसका? UNO का। तो टोटल वर्तमान में UNO में सदस्य देशों की संख्या देखने को मिलती है 193। क्लियर, आई होप समझ में आया होगा। इस संस्था के नामकरण का जो श्रेय है अमेरिका के राष्ट्रपति को दिया जाता है, जिनका नाम है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। उस वक्त अमेरिका के राष्ट्रपति थे 1945 में, और इन्हीं के द्वारा नामकरण किया गया है UNO का, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के रूप में। आगे बढ़ते हैं, संयुक्त राष्ट्र के अगर वर्तमान महासचिव की बात करते हैं तो ये एंटोनियो गुतरेस है। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि ये किस देश से संबंधित है, तो याद रखिएगा ये पुर्तगाल के, पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं एंटोनियो गुतरेस। 1 जनवरी 2022 को UNO के नौवें महासचिव बनाए गए थे, नौवें महासचिव बनाए गए। और ये कब तक अपने पद पर रहने वाले हैं? तो दिसंबर 2026 तक ये अपने पद पर रहने वाले। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इसके पहले अगर एट्थ महासचिव की बात करते हैं तो वो बान की मून है। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। बान की मून UNO के आठवें महासचिव थे। ये किस देश से थे? तो ये दक्षिण कोरिया से बिलोंग करते थे। और अब नवे महासचिव एंटोनियो गुतरेस बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से। इजी। भारत की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज, इंपॉर्टेंट है। अगस्त 2022 में हाल ही में ये बनी है। टी एस त्रिमूर्ति है ना, टी एस तिरुमूर्ति इसके पहले इस पद पर थे अगस्त 2022 से पहले। इनके हटने के बाद अब रुचिरा कंबोज UNO में भारत की स्थायी प्रतिनिधि बनी है। ये UNO में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि है, इसीलिए भी ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये सबसे पहली मेन जो संस्था है वो UNO है। अब हम बात करते हैं इसके ऑर्गन्स के बारे में, इसकी बॉडी के बारे में। तो देखिए UNO के अगर हम अंगों की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसके टोटल 6 अंग हमें देखने को मिलते हैं। टोटल 6 अंग, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट देखने को मिलती है संयुक्त राष्ट्र महासभा, जिस-, जिसे यूनाइटेड नेशन General Assembly के नाम से जाना जाता है।
क्लियर? इसे ही विश्व की लघु संसद भी कहा जाता है। बाद में हम डिटेल में जब इसकी बात करेंगे तब हम उसे पढ़ेंगे। इसके अलावा सुरक्षा परिषद सिक्योरिटी काउंसिल के नाम से जानी जाती है, सेकेंड बॉडी सेकेंड ऑर्गन है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद तीसरा ऑर्गन है UNO का। चौथे ऑर्गन के रूप में देखने को मिलती है संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद, जिसे कहा जाता है ट्रस्टीशिप काउंसिल। पांचवें नंबर पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन आता है इसका, जिसका नाम है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। और छठे नंबर पर संयुक्त राष्ट्र सचिवालय देखने को मिलता है। अब यहां पर एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जो कि आपको याद रखना है। जितनी भी बॉडी है UNO की, सबका हेडक्वार्टर कहीं ना कहीं हमें न्यूयॉर्क में देखने को मिलता है, लेकिन केवल इंटरनेशनल कोर्ट इसकी एक ऐसी बॉडी है जिसका मुख्यालय नीदरलैंड में, नीदरलैंड के द हेग में इंटरनेशनल कोर्ट का मुख्यालय। याद रखिएगा, क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। अब हम एक एक बॉडी को, एक एक ऑर्गन को यहां पर डिटेल में पढ़ने वाले हैं, डिटेल में समझने वाले हैं कि किसके क्या-क्या काम है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट दे देता हूं। देखिए, Crazy GkTrick के Root Application पर आप सभी के लिए SSC की टारगेट बैच शुरू हो चुकी है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप प्ले स्टोर से Root Application को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपके लिए फैसिलिटी अवेलेबल है। आप वहां पर जाकर SSC की बैच को रोल कर सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं। और अगर आप पर्टिकुलर मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, इंडिविजुअली मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, तो ये फैसिलिटी भी आपको प्ले स्टोर में Root Application पर दी गई है। जाकर प्ले स्टोर से सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी यही है कि Root Application को आप डाउनलोड कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बॉडी देखते हैं UNO की, जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र महासभा, General Assembly. अब अगर इसकी बात करते हैं तो इसे विश्व की लघु संसद, मिनी पार्लियामेंट के नाम से जाना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट तो यही, इसका वर्क देखें तो दो शब्दों में अगर इसका वर्क देखने जाते हैं तो विश्व के देशों के मध्य कोलैबोरेशन स्थापित करना इसका मेन काम है, म्यूचुअल बॉन्डिंग स्थापित करना इसका मेन काम है। देख लेते हैं उद्देश्य एक्चुअल में क्या है। तो देखिए, यह पूरे विश्व में होने वाले शांति अभियानों के लिए वित्त पोषण का कार्य करता है। पूरे वर्ल्ड में जो पीस के लिए जितने भी वर्क होते हैं उसके लिए देखिए फाइनेंस प्रोवाइड करने का काम करता है। कौन? संयुक्त राष्ट्र महासभा। इसके अलावा यह UNO का एक मुख्य प्रतिनिधि अंग है। संयुक्त राष्ट्र के सभी 193 सदस्य देशों के मध्य में शांति और सुरक्षा के लिए तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर बहस के लिए यह एक मंच प्रदान करता है। वर्ल्ड के जितने भी देश है फ्रेंड्स, जो कि नॉर्मली UNO के सदस्य, यहां पर यह चीज आपको याद रखनी पड़ेगी कि UNO के जितने भी सदस्य देश है वो कहीं ना कहीं महासभा General Assembly के भी सदस्य होते हैं।
अब ये 193 जो देश है, इनके मध्य में अगर कोई भी विवाद होता है, कोई भी डिस्प्यूट होता है, कोई भी प्रॉब्लम्स होती है, तो वो यहां पर आकर उस पर बहस कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं आपसी भाईचारे से, आपसी समझ से। और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग का हो, पर्यावरण से रिलेटेड हो, उस पर भी बहस के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा एक इंटरनेशनल मंच प्रदान करता है सभी देशों को। क्लियर? अगर घोषणा पत्र की बात करते तो UNO के घोषणा पत्र में जितने भी विषय आते, जितने भी सब्जेक्ट आते, उन पर विचार करने का कार्य भी संयुक्त राष्ट्र महासभा का देखने को मिलता है। अब आगे की लाइन में आपको बता ही चुका हूं, ठीक है। इस संस्था की स्थापना UNO के साथ ही 1945 में हुई थी और वर्तमान में UNO के सभी सदस्य इस संस्था के भी सदस्य हैं, जिसे संयुक्त राष्ट्र महासभा के नाम से जाना जाता है। इन शॉर्ट अगर हम समझे तो ये UNO की सबसे इंपॉर्टेंट संस्था है या सबसे इंपॉर्टेंट अंग है, सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, जिसका काम देशों के सभी देशों के मध्य में कोलैबोरेट करना और इसके अलावा उनके मध्य में म्यूचुअल बॉन्डिंग स्थापित करना। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था, दो लाइन में ही आपको इसका फुल मीनिंग समझ में आ जाएगा कि इसका काम क्या है। आई होप समझ में आएगा। इस संस्था में देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज छह है, छह ऑफिशियल लैंग्वेज है और टू वर्किंग लैंग्वेजेस देखने को मिलती। अब ये कौन कौन सी है तो देखिए छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करते हैं, अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी और स्पेनिश। छह लैंग्वेज यहां पर ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में महासभा में देखने को मिलती है। ऑफिशियली है ना, जिनको मान्यता दी गई है छह लैंग्वेजेस है। इजीली याद हो जाएगी, कोई ऐसा टफ टास्क नहीं है याद करना। देखिए चीनी और अंग्रेजी ये सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भी लैंग्वेज है, चीन में सबसे ज्यादा बोली जाती है, और अंग्रेजी जो कि इंटरनेशनल लैंग्वेज है। इसके अलावा अरब देशों में सबसे ज्यादा अरबी बोली जाती है, इसीलिए इसको भी ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है। और इसके अलावा ये तीन लैंग्वेज जो कि यूरोप से आती है, फ्रेंच, रूसी और स्पेनिश, रशियन और स्पेनिश। क्लियर? दो वर्किंग लैंग्वेज यहां पर याद रखिएगा, एक है अंग्रेजी जो कि इंटरनेशनल है ही, और दूसरी फ्रेंच। क्लियर? ये दो लैंग्वेज जिसमें महासभा के वर्क कंडक्ट किए जाते हैं, वर्किंग लैंग्वेज दो। क्लियर? इसके बाद देखिए संयुक्त राष्ट्र के जो अध्यक्ष होते हैं वो एक साल के लिए नियुक्त किए जाते हैं। कितना साल के लिए? एक साल के लिए। वर्तमान में अब्दुल्ला शाहिद इसके अध्यक्ष हैं। कौन? अब्दुल्ला शाहिद। कहां के हैं? मालदीव के विदेश मंत्री है। छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में इन्हें चुना गया है। महासभा का जो सत्र होता है हर वर्ष सितंबर माह में आयोजित किया जाता है, इसे भी याद रखिएगा। क्लियर? तो कार्यकाल एक वर्ष का इनका भी होने वाला है। वर्तमान में कौन है? अब्दुल्ला शाहिद, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष है। छिहत्तरवें सेवेंटी सिक्स जो सत्र लगेगा उसके अध्यक्ष हैं सितंबर।
क्लियर? तो महासभा का जो सत्र आयोजित किया जाता है किस माह में आयोजित किया जाता है? सितंबर में। यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट एक नोट, फैक्ट नोट कीजिएगा यहां पर आप, जो कि इंडिया से रिलेट करता है। देखिए संयुक्त राष्ट्र में, है ना, 1953 में संयुक्त राष्ट्र में पहली महिला भारतीय अध्यक्ष विजया लक्ष्मी पंडित थी। इंपॉर्टेंट है, यह पहली महिला भारतीय अध्यक्ष थी। किसकी? संयुक्त राष्ट्र महासभा की। कौन से सन में? 1953 में। इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा, यहां से क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद आगे आते हैं, सेकेंड अंग हमें देखने को मिलता है सुरक्षा परिषद, जिसे कहा जाता है सिक्योरिटी काउंसिल। सिक्योरिटी काउंसिल, अगर हम सिक्योरिटी काउंसिल की बात करते हैं तो घोषणा इसकी 1995 में हुई थी, सॉरी 1945 में हुई थी, लेकिन इसका गठन 17 जनवरी 1946 को हुआ था। क्लियर? इस संस्था के उद्देश्य की बात करते हैं तो इस संस्था के उद्देश्य के रूप में देखिए अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। नाम ही इसका क्या है? सुरक्षा परिषद। तो इसका मुख्य उद्देश्य भी अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। UNO के Charter के तहत अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी दी गई है सुरक्षा परिषद को। इसकी खुद की आर्मी भी है। अगर कोई देश UNO या फिर उसके Charter के विरोध में जाता है तो इस केस में सुरक्षा परिषद की आर्मी उसके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकती। ठीक है, अब सुरक्षा परिषद, ठीक है, इसमें जो सदस्य होते हैं वो 15 होते हैं, 5 स्थायी और 10 अस्थायी सदस्य के रूप में देखने को मिलते हैं। सुरक्षा परिषद में 5 सदस्य स्थायी है और 10 सदस्य जो हैं वो टेम्पररी है, अस्थायी। देखिए अब यहां पर हमें टेम्पररी सदस्य तो नहीं पूछे जाते, लेकिन जो परमानेंट मेंबर है सुरक्षा परिषद के, उनके बारे में हमेशा क्वेश्चन देखने को मिले, तो एक बार हमें इस पर नजर डालनी पड़ेगी। तो देखिए स्थायी मेंबर की बात करते हैं सुरक्षा परिषद की, सिक्योरिटी काउंसिल की, तो चीन, फ्रांस, रूस, यूनाइटेड किंगडम मतलब ब्रिटेन और यूएसए, ये 5 सदस्य ऐसे हैं जो कि सुरक्षा परिषद के परमानेंट मेंबर हैं। एक और बार रिपीट करते हैं, चीन, फ्रांस, रूस, यूके और यूएसए। अब देखिए आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर अगर स्थायी मेंबर है और अस्थायी मेंबर है तो स्थायी मेंबर होने का फायदा क्या है? तो देखिए इनके पास होती है वीटो पावर। जितने भी स्थायी मेंबर होते हैं उनके पास वीटो पावर होता है। कोई भी बिल अगर सुरक्षा परिषद में आता है तो अगर ये 5 है और इधर देख लेते पहले अस्थायी सदस्य कितने हैं, 10। Albania, Brazil, Gabon, Ghana, Bharat भी अस्थायी सदस्य उसका, आयरलैंड, केन्या, मैक्सिको, नॉर्वे और संयुक्त अरब अमीरात यूएई, ये क्या है? सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य। भारत 8वीं बार 2021 में इसका फिर से अस्थायी सदस्य चुना गया है इंडिया। 2021 में आठवीं बार चुना गया, इसको ध्यान रखना। अब देखिए, जो स्थायी मेंबर है उनके पास वीटो का पावर है। अगर कोई भी बिल सुरक्षा परिषद में आता है और उस पर 14 मेंबर एक तरफ हैं और अगर कोई भी एक स्थायी मेंबर वीटो लगा देता है उसके विरोध में, तो वो जो बिल है वो खत्म हो जाएगा, डिमोलिश हो जाएगा, पास नहीं हो सकता। तो ये वीटो पावर है इनके पास, बहुत पावरफुल पावर है। अब 14 देशों की राय एक तरफ और एक वीटो का अगर किसी ने लगा दिया उस बिल पर तो पूरा बिल डिमोलिश। आया समझ में? सबसे ज्यादा वीटो पावर का यूज अभी तक तो रूस ने किया है। ठीक है, चलिए यहां पर आई होप समझ में आएगा। इसके बाद हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की। अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर सलाह देना, जैसे पर्यावरण के मुद्दे हैं, ग्लोबल वार्मिंग के मुद्दे हैं, इन पर राय देने के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद का गठन किया गया था और यही इसका मुख्य काम है। स्थापना 26 जून 1945 में की गई थी। क्लियर? अब देखिए, अगर संयुक्त राष्ट्र आर्थिक परिषद के उद्देश्यों की हम बात करते हैं तो इसका मुख्य उद्देश्य, जैसा कि अभी हमने बात की है, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं सामाजिक सहयोग प्रदान करना, इसके तथा विकास कार्यक्रमों में सहायता प्रदान करना। वर्ल्ड के जितने भी मुद्दे हैं उस पर चिंतन करना, बहस करना और इनोवेटिव आइडिया के लिए संयुक्त राष्ट्र का ये केंद्रीय मंच है। जितने भी मुद्दे हैं वर्ल्ड में, जितने भी मुद्दे हैं जिन पर भी चर्चा की जा सकती है वर्ल्ड के देशों के मध्य में, उस पर बहस करना, उस पर विचार करना कि क्या अच्छा हो सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया ग्लोबल वार्मिंग है ना, एटमॉस्फेयर, पर्यावरण और इसके अलावा ओजोन परत संरक्षण, इनसे संबंधित मुद्दों पर देखिए चिंतन करते हैं, बहस करते हैं और जो भी इनोवेटिव आइडिया निकल के आ सकता है उसके लिए सभी देशों के लिए चिंतन करने के लिए एक ये अंतर्राष्ट्रीय मंच प्रदान करता है। यहां पर सभी देश अपने अपने विचार और मत रख सकते हैं। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं सामाजिक सहयोग प्रदान करने का काम भी संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद का देखने को मिलता है। इसके अलावा यहां पर एक और चीज याद रखिएगा जो कि इंपॉर्टेंट है, इसके अध्यक्ष की अगर हम बात करते हैं तो कोलेन विक्सन केलापिल वर्तमान में अध्यक्ष है संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद के। इसके वर्तमान में सदस्य 54 हैं। हर साल वन अपॉन थर्ड सीटों पर चुनाव होता है। क्लियर? संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद में 54 मेंबर देखने को मिलते हैं। हर साल वन अपॉन थर्ड सीटों पर चुनाव होता है, तो अठारह तिया चौपन मतलब अठारह सीटों पर हर साल चुनाव होगा।
तो एक सदस्य का जो कार्यकाल होता है, एक सदस्य का जो कार्यकाल होता है वो तीन साल का होता है। कितने साल का? तीन साल का। कितने मेंबर है? 54 मेंबर। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। इसके बाद हमें एक और बॉडी देखने को मिलती है जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद, चौथा अंग। ठीक है, ट्रस्टीशिप काउंसिल संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद के नाम से जानी जाती है। इसका गठन 1945 में हुआ था। मुख्यालय पांच बॉडी के मुख्यालय आपको पता है न्यूयॉर्क में ही है। केवल इंटरनेशनल कोर्ट का मुख्यालय कहां देखने को मिलता है हमें? द हेग, नीदरलैंड, याद रखिएगा। तो न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय। इस संस्था की विशेषता है ये UNO का एक ऐसा अंग है, एक ऐसा ऑर्गन है जो कि अब बंद हो चुका है, निलंबित हो चुका है, डिमोलिश हो चुका है। एक नवंबर उन्नीस सौ चौपन, अ, नाइनटीन नाइंटी फोर को, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में इसको क्या कर दिया गया है? बंद कर दिया गया, क्योंकि इसका काम ही खत्म हो गया। अब काम खत्म हो गया तो यह पता होना चाहिए कि एक्चुअल में इसका काम क्या था। तो देखिए फ्रेंड्स, उन देशों की सुरक्षा और प्रशासन संबंधित दायित्वों का निर्वहन करना जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद भी स्वतंत्र नहीं हो पाए। ठीक है, पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल पीस बनाए रखने के लिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ऐसे देश जो कि खुद का प्रशासन चलाने में सक्षम नहीं थे, खुद की गवर्नमेंट चलाने में सक्षम नहीं थे, उन देशों का कंट्रोल विश्व के विकसित देशों, अमेरिका जैसे देश जो कि पूरी तरह से संपन्न है, उनको दे दिया गया, लेकिन निष्पक्ष। वहां पर शोषण नहीं कर सकते थे वो। मतलब सीधी सी बात है, मौलिक अधिकारों की रक्षा करोगे इन देशों की, वहां पर उनका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में मदद करोगे और एक अच्छा शासन स्थापित हो सके ये प्रयास करोगे। इसकी जिम्मेदारी विश्व के जो स्थायी सदस्य सुरक्षा परिषद के नॉर्मली उनको दी गई। क्लियर? जिस दिन वो अपना प्रशासन डेवलप कर लेंगे, अपनी सत्ता खुद संभालने लगेंगे, उस दिन हम उन पर अधिकार छोड़ देंगे। ये पॉजिटिव है। ठीक है, तो ऐसे अलग-अलग न्यास क्षेत्र घोषित किए गए थे और उस वक्त 11 न्यास क्षेत्र घोषित किए गए थे। कितने? 11, जिन पर दूसरे देशों को उस वक्त तक के लिए कंट्रोल करना था जब तक वो अपनी सत्ता डेवलप ना कर सके। 1994 के बाद ऐसा कोई भी देश नहीं बचा जो कि किसी के अधीन हो या स्वतंत्र ना हो पाया हो। सबके यहां पर सत्ता स्थापित हो गई, सब स्वतंत्र हो गए और उसके बाद इस संस्था का काम नॉर्मली खत्म हो गया। हालांकि देखिए, भविष्य में अगर जरूरत पड़ती है तो इस संस्था को वापस क्रिएट किया जा सकता है या शुरू किया जा सकता है, लेकिन 1994 के बाद अब कोई देश है ही नहीं ऐसा, तो इसकी जरूरत लगभग खत्म हो गई। इसे कहा जाता है ट्रस्टीशिप काउंसिल। क्लियर? पांचवी बॉडी हमें देखने को मिलती है जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ठीक है, छठी बॉडी है हमारी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की। अगर हम बात करते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट की अगर हम बात करते हैं, तो इंटरनेशनल कोर्ट वही।
स्थापना 1945 में की गई थी, संयुक्त राष्ट्र के Charter द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अप्रैल 1946 में इसने काम करना शुरू किया। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र का जो Charter है उसके अकॉर्डिंग इसकी स्थापना 1945 में कर दी गई थी, लेकिन इसने काम करना शुरू किया है अप्रैल 1946 में। किसने? इंटरनेशनल कोर्ट ने। अब उद्देश्य क्या है इंटरनेशनल कोर्ट का? तो देखिए, दो राष्ट्रों के मध्य में कानूनी विवादों को हल करता है। वर्ल्ड के अगर दो देशों के मध्य में कुछ भी विवाद होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है, सॉरी डिस्प्यूट होता है, आज बहुत फॉर्म आ रहे हैं, डिस्प्यूट होता है, तो इसको हल करने के लिए, इससे निपटने के लिए, है ना, हमें इंटरनेशनल कोर्ट देखने को मिलता है UNO के द्वारा। अब देखिए, संयुक्त राष्ट्र के अधिकृत अंगों और विशेष एजेंसियों के द्वारा दिए गए कानूनी प्रश्नों पर भी यह अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुसार सलाह देता है। कौन? इंटरनेशनल कोर्ट। ऐसे कोई भी मुद्दे हों, कोई भी प्रश्न हो, जो कि कौन करता हो इनसे, संयुक्त राष्ट्र के अधिकृत अंग या विशेष एजेंसियां, अगर इनसे इंटरनेशनल कानून पे कोई भी सलाह मांगती है तो ये सलाह देगा। और इसके अलावा वर्ल्ड के दो देशों के मध्य में अगर विवाद होता है तो ये विवादों को हल करेगा इंटरनेशनल कोर्ट। स्थापना 1945 में की गई थी और इसने काम करना शुरू किया है 1946 में। अब अगर संयुक्त राष्ट्र के ये जो बॉडी है, संयुक्त राष्ट्र का एक मुख्य न्यायिक अंग है। मुख्यालय मैंने आपको पहले ही बता दिया था, नीदरलैंड के द हेग में एक प्लेस है पीस पैलेस, वहां पर इसका मुख्यालय स्थित है। वैसे एक पर्टिकुलर आपसे प्लेस नहीं पूछा जाएगा, आप तो बस शहर याद रखो और देश याद रखो। नीदरलैंड के द हेग में मुख्यालय देखने को मिलता है इंटरनेशनल कोर्ट का। क्लियर? वर्तमान में इसके राष्ट्रपति जॉन ई डोनोग्यू हैं। अब बात आती है कि इंटरनेशनल कोर्ट में कितने न्यायाधीश हैं, मतलब न्यायाधीशों की संख्या कितनी है। तो देखिए, इंटरनेशनल कोर्ट में अगर न्यायाधीशों की संख्या की बात करते हैं तो यहां पर पंद्रह न्यायाधीश देखने को मिलते हैं। कितने? पंद्रह। अब हर न्यायाधीश के कार्यकाल की बात करते हैं तो हर न्यायाधीश का कार्यकाल होता है नौ वर्ष का। कितने वर्ष का? नौ वर्ष का। हर तीन साल में वन अपॉन थर्ड सीटों पर नया बंदा चुन के आता है। वन अपॉन थर्ड सीटों पर तीन साल में, ठीक है। तो नौ वर्ष एक न्यायाधीश का कार्यकाल, एक जज का कार्यकाल होने वाला है इंटरनेशनल कोर्ट में। कितना टोटल जजेस है? पंद्रह जजेस है। क्या सभी जजेस किसी एक जगह से लिए जा सकते हैं क्या? नहीं। यहां पर जजेस की नियुक्ति के लिए भी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के Charter में अलग-अलग प्रावधान देखने को मिलते हैं। अब देखिए, जो 15 टोटल मेंबर है उसमें से तीन मेंबर।
लिए जाएंगे अफ्रीका महाद्वीप से, मतलब तीन जजेस को अफ्रीका महाद्वीप के अलग-अलग देशों से लिया जाएगा। इसके बाद सेकेंडरी लैटिन अमेरिका, मतलब दक्षिण अमेरिका और कैरेबियाई देशों से दो मेंबर लिए जाएंगे, दो जजेस नियुक्त होंगे, पांच हो गए। तीसरा एशिया महाद्वीप की बात करते हैं तो एशिया महाद्वीप से तीन मेंबर, तीन जजेस चुन के आएंगे, आठ हो गए टोटल। इसके बाद पश्चिमी यूरोप से पांच जजेस चुन के आने वाले हैं और पूर्वी यूरोप से दो जजेस चुन के आने वाले हैं। तो ये टोटल 15 जजेस की नियुक्ति अलग-अलग क्षेत्रों से की जाती है। अफ्रीका से तीन, लैटिन अमेरिका और कैरेबियाई देशों से दो, इसके अलावा एशिया से तीन मेंबर, पश्चिमी यूरोप से पांच और पूर्वी यूरोप से दो मेंबर चुन के भेजे जाएंगे। तो ऐसे टोटल 15 जजेस को अलग-अलग महाद्वीपों से या क्षेत्रों से लिया जाएगा। एक जज का कार्यकाल 9 साल का होता है। वन अपॉन थर्ड जजेस की नियुक्ति हर 3 साल में की जाती है। क्लियर? अब अगर हम इंटरनेशनल कोर्ट में भारतीय न्यायाधीशों की बात करते हैं तो इंटरनेशनल कोर्ट में भारतीय न्यायाधीश जो सबसे पहले अपॉइंट हुए थे वो थे सर बेनेगल राव। 1952 से 1953 तक इंटरनेशनल कोर्ट में भारतीय न्यायाधीश थे। सेकंड नागेंद्र सिंह 1973 से 1988। तीसरे हैं रघुनंदन स्वरूप पाठक जो कि 1989 से 1991 तक इंटरनेशनल कोर्ट में जज के रूप में रहे हैं। और सबसे लास्ट में वर्तमान में दलवीर भंडारी 27 अप्रैल 2012 को बने थे, एक बार फिर से इनको चुना गया और वर्तमान में भी ये इंटरनेशनल कोर्ट में जज के रूप में कार्य कर रहे हैं। कौन है? दलवीर भंडारी। तो इन चार जजेस को याद रखिएगा जो कि इंटरनेशनल कोर्ट में भारत की ओर से नियुक्त किए गए। क्लियर? तो देखिए UNO के बारे में हमने जाना, उसकी जितनी भी बॉडीज है उनके बारे में हमने जाना और वहां से जितने भी फैक्ट पूछे जा सकते हैं वो सभी हमने बहुत ही डिटेल में पढ़े। अब हम देख लेते हैं कि इस टॉपिक से हमको कौन-कौन से एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, यूनाइटेड नेशन के स्थायी सदस्य देशों में कौन शामिल नहीं है? तो यूनाइटेड नेशन के स्थायी सदस्य की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि ब्राजील यूनाइटेड नेशन का स्थायी सदस्य नहीं है। आंसर हो जाएगा answer B. Clear? Second question देखिए, बहुत ही इजीली आपको सॉल्व हो जाएंगे अगर आपने थ्योरी को ध्यान से सुना होगा। क्लियर? देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कौन भारत की ओर से न्यायाधीश रहे हैं? अब देखिए चार ऑप्शन में पहला ही ऑप्शन आपको मिल गया, सबसे पहले ही थे बेनेगल राव। आंसर हो जाएगा आंसर ए।
इसके बाद देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? वेरी सिंपल, वर्तमान में UNO में सदस्य देशों की संख्या है 193। सबसे आखिरी सदस्य की बात करते हैं, दक्षिणी सूडान 2011। कहां का देश है? अफ्रीकी देश। क्लियर? आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां स्थित है? इंटरनेशनल कोर्ट के मुख्यालय या हेडक्वार्टर की बात करें तो देखिए पर्टिकुलर प्लेस पूछते तो द हेग, लेकिन प्लेस नहीं दिया गया तो आपको देश का नाम दिया गया है नीदरलैंड। नीदरलैंड के हेग में इंटरनेशनल कोर्ट का मुख्यालय देखने को मिलता है। आंसर डी हो जाएगा। आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा में कौन शामिल नहीं है? अरबी आधिकारिक भाषा में शामिल है, बिल्कुल सही। हिंदी शामिल है क्या? नहीं शामिल है, तो आंसर बी हो गया। हिंदी संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा है, ना तो आधिकारिक भाषा है और ना ही वर्किंग लैंग्वेज है। आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला भारतीय अध्यक्ष कौन है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनाई गई थी विजया लक्ष्मी पंडित 1953 में। आंसर बी हो जाएगा, इजी है। इसके बाद देखिए, विश्व की लघु संसद किसे कहा जाता है? मिनी पार्लियामेंट। तो वेरी सिंपल, यह कहा जाता है सुरक्षा परिषद को। सॉरी, यहां पे थोड़ा सा गलत हो गया, संयुक्त राष्ट्र महासभा को करेक्ट कर लीजिएगा, आंसर सी। ठीक है, देखा नहीं मैंने ऑप्शन ध्यान से। संयुक्त राष्ट्र महासभा को विश्व की लघु संसद कहा जाता है। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखिए, UNO के नामकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? अगर थ्योरी को आपने ध्यान से सुना है तो आपको समझ में आ जाएगा। UNO के नामकरण का श्रेय दिया जाता है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को। आंसर डी। कहां के राष्ट्रपति थे? तो ये 1945 में राष्ट्रपति थे अमेरिका के। इसके बाद देखिए, वर्तमान में UNO में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन है? लास्ट क्वेश्चन हमारा। तो वर्तमान में UNO में भारत के स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज हैं। आंसर हो जाएगा आंसर बी। क्लियर? देखा फ्रेंड्स आपने, बहुत ही सिंपली सारे एमसीक्यूज आपके यहां पर बन गए होंगे क्योंकि आपने थ्योरी को बहुत ही ध्यान से सुना और आई होप आपने उसके नोट्स बना लिए होंगे, क्योंकि आपको UNO से अगर कभी क्वेश्चन आता है तो यहीं से क्वेश्चन आएगा और आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, वीडियो में मजा आया होगा। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, एक नए चैप्टर के साथ या एक नए कंटेंट के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।